नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। और चलिए बात करते हैं अक्षय तृतीया के बारे में। हिंदू धर्म में अक्षय तृतीया का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। इस दिन विधि विधान से माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है। और चलिए अक्षय तृतीया का शुभ मुहूर्त, अक्षय तृतीया के दिन क्या करना चाहिए और अक्षय तृतीया से जुड़ी हुई मान्यताएं क्या है। हिंदू धर्म में अक्षय तृतीया का दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। यह त्यौहार वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि के दिन मनाया जाता है। शुभ कार्यों के लिए ये दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। अक्षय तृतीया को आखा तीज के नाम से भी जाना जाता है। इस बार ये त्यौहार 3 मई 2022 दिन मंगलवार के दिन मनाया जाएगा। इस दिन देवी लक्ष्मी की पूजा की जाती है और इस दिन गंगा स्नान करने और दान का भी विशेष महत्व होता है। इस दिन दान करने से पुण्य की प्राप्ति होती है। इस दिन सोना खरीदना बहुत ही शुभ माना जाता है। ये दिन नए कार्यों को करने के लिए भी बहुत ही शुभ माना जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये त्यौहार क्यों मनाया जाता है, इसका क्या महत्व है, इसकी तिथि और शुभ मुहूर्त पर चर्चा करते हैं। अक्षय तृतीया का शुभ मुहूर्त शुरुआत 3 मई सुबह नौ बजकर उन्नीस मिनट से होगी और अक्षय तृतीया का समापन 4 मई सुबह सात बज के तैंतीस मिनट पर होगा। रोहिणी नक्षत्र की शुरुआत 3 मई सुबह बारह बज के चौंतीस मिनट से होगी और रोहिणी नक्षत्र का समापन 4 मई सुबह तीन बज के अठारह मिनट तक होगा। अक्षय तृतीया का महत्व, ये दिन शुभ कार्यों के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। ये दिन वस्त्र, आभूषण, वाहन, प्रॉपर्टी के साथ ही विवाह करने के लिए भी बहुत अच्छा है। इस दिन जरूरतमंद को दान करने से आर्थिक स्थिति में सुधार होता है। अक्षय तृतीया को मनाने के पीछे जो मान्यताएं जुड़ी हैं, ऐसा माना जाता है कि इस दिन भगवान विष्णु के छठे अवतार भगवान परशुराम का जन्म हुआ था, इसीलिए इसे parsuramjayanti के रूप में भी मनाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन माँ अन्नपूर्णा का भी जन्म हुआ था, इसीलिए इस दिन को अनाज की पूजा करना भी बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि अक्षय तृतीया के दिन ही नर और नारायण ने भी अवतार लिया था। एक और मान्यता के अनुसार ऐसा माना जाता है कि भगवान कृष्ण ने पांडवों को अक्षय पात्र भेंट किए थे। ये पात्र कभी खाली नहीं रहता था, इसीलिए वनवास के दौरान पांडवों को अन्न की प्राप्ति होती रही थी।
अक्षय तृतीया के दिन भगवान शंकर ने कुबेर जी को माँ लक्ष्मी की पूजा करने के लिए कहा था, इसीलिए आज के दिन विधि विधान से माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है। मान्यता है कि इस दिन गंगा माँ स्वर्ग से विदा होकर पृथ्वी पर आई थी। गंगा को धरती पर उतारने के लिए राजा भगीरथ ने हजारों वर्षों तक तपस्या की थी। इस दिन विशेष रूप से पवित्र गंगा में डुबकी लगाने से भी मनुष्य के सभी दुराचार नष्ट हो जाते हैं। इस दिन माँ अन्नपूर्णा का जन्मदिन भी मनाया जाता है। गरीबों को खाना खिलाया जाता है और माँ अन्नपूर्णा भोजन के स्वाद का आशीर्वाद देती हैं, इसलिए महिलाएं अपनी रसोई को पूरा करने के लिए भी उनकी पूजा करती हैं। अक्षय तृतीया के दिन महर्षि वेदव्यास जी ने महाभारत लिखना शुरू किया था। इसे पांचवा वेद माना जाता है। सशक्त श्री राम श्रीमद्भागवत गीता भी इसमें शामिल है। अक्षय तृतीया के दिन श्रीमद्भागवत गीता के अठारहवें अध्याय का पाठ करना चाहिए। बंगाल में व्यापारी सर्वशक्तिमान भगवान गणेश और माता लक्ष्मी की पूजा करके अपना खाता शुरू करते हैं, इसीलिए इस दिन को हलखाता के नाम से भी जाना जाता है। धन्यवाद दोस्तों, ये थी अक्षय तृतीया से जुड़ी हुई कुछ खास जानकारियाँ। आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे।